बिन्नहरता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा बिन्नहरता श्री गडेशा, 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 श् अंदेश ते निकिली, कदाचित यही सर्वथा उची तो पाए बहुत बचलिये तुम, किन्तु अब तुम्हें बंदी बना कर असुर सम्राठ सूर अपदमन की रात सभामर लेकर जोंगा और रही बात तुम्हारे साथी की तो उसे तो वह भूका दानव अपने दातों के बीच बीच कर अपना आहार बना लेगा प्रणाम असुर सम्राठ प्रताश्री, आपके अपरादी को बंदी बना लाया हूं अधम्पुथ हाँ, यही है वो दुष्ट जिसने मेरे अनुज महा विक्रमासुर का वद किया है मेरा अपरादी है यह, मैं इसने नित्यु दंड दूंगा नहीं लंके, इंका न्यायासुर सम्राठ भगवान सूर अपदमन करेंगे प्राण लिये हैं इसने, तो प्राण देने भी होंगे यही होना चाहिए इसके साथ पिताश्री आदेश देन, तो क्षण में मिटा दू इस दृष्ट को पिताश्री, मैंने कहा था ना, मेरी दृष्टी से कोई नहीं बच सकता बंदी बना खड़ा है आपके शत्रू का दूद, परन्तो इसकी दृष्टता तो देखिए रस्सी जल गई किन्तु इसका बल नहीं गया आप आदेश दे तो इसका शेश बल भी निकाल दू महेंदरपूरी के मध्धे से लटका दू या जंगली पशुओं का आहार बना दू बस आपकी आज्या भर की देरी है मर्क, स्वायमृत्य तुम्हें घूर रही है और तुम मुस्कुरा रहे हैं स्वामी कारते के हैं, हम अनुर्ष करनेश्टी प्रभू आप आगाए प्रभू, अब आप ही हमारी रक्षा कर सकते हैं इस तानव को रोग देजिए प्रभू इस तानव तो और भी भायंकर और रिक्राल हो गया है अवश्यर सुरासाही ने गनेशी के करने से और भी शक्ति चालिया और मयावी बना दिया है इस मायवीनी के वाया गनेशी के लिए कटिना ही नहुत्मिन कर दे इसका प्रहार तो और भी प्रचंद हो गया गनेशी को साब्धानी पूरवक उसका सामना करना पड़ेगा अन्य था अन्य था पुछ पीयो परिणा कि तु इस जलधारा को स्वामी तक नहीं पहुचने दूगे, कदापी नहीं, मेरी प्रतेक स्वास के आधार, मेरी स्वामी है, तो मेरा स्वास रुख पी जाए, तु उनकी तपस्या कदापी भं नहीं हो सकते मृत्यू सामने हो, तु मुर्ख ही मुश्कुराते हैं, जैसे तुम, जो अपनी पराजयी की लज्जा छुपाने के लिए मुश्कुरा रहे हो पराजय और जय का निर्णे तो, युद के बादी होता है असुर सम्राथ, इतना तो आप जानते ही होंगे, वैसे भी मैं अपनी इच्छा से बंदी बना हूँ, अब मैं यहां युद नहीं, शांती का संदेश लेकर आया हूँ, वो भी प्रबु सुप्रमन नियम कार्थिक शांती का संदेश, दुरूबलों के ढाल का प्रतीख है शांती, नहीं अतुर सम्राथ, शांती तो वीरों का स्रिंगार है, शांती को तुछ समझने वाले, वीर प्राकर्मी नहीं, शक्ती मद में डूपे, पहेंकारी होते हैं, और हैंकार अधर्म करवाता है, जो तुम कर रहे हैं, युद तो अंतिम विकल्प है, प्रोको इसे, इसी में सब की भलाई है, अभी तुम सब की नहीं, अपनी भलाई की चिंता करो मुर्क, तुम्हें आब आश भी नहीं, कि तुम ऐसे मायावी बंधन में बंदे हो, जिसे खोलना किसी के भिलिया संभव है, और यदि इसे कोई खोल सकता है, तो केवल और केवल माता सुरा साही, इसलिए इतने उचे बोल तुम्हारे मुख से शोबा नहीं दे रहे हैं, प्रभू की भक्ति के बंधन के लावा, ऐसा कोई बंधन नहीं, जो प्रभू के इस भक्त को कोई बंधन के रौकी को जया है, जसे नहीं जाएज! रसंभाव , यह कोई स्वपने तो नहीं हमारी मायवी शक्ति को इतनी जरलता से तूर दिया इसने असुर समराठ एहंकार्ज भरे शब्द तुम्हारे मुख से शोभा नहीं देते स्वामी कार्थिके की शक्ति के समक्ष कोई बिबंधन कोई भी अस्त्र अपना प्रभावख हो देते और बल्शाली से बल्शाली भी उनके सरनागत हो जाते इसलिए मैं तुम्हें पुरह समझाता हूँ युद से आज तक किसी का भला नहीं हुआ युद सर्वनाश लाता है निर्दोशों का बियंत कर देता है स्वयम का नहीं तो निर्दोश असुर राजाओं और उनके निर्दोश सैनिकों का विचार करो अकारान ही विजुद के भेट चड़ जाएंगे समझ असुर जाती का नाश हो जाएगा इसलिए अभी भी समय है तबु के शांती प्रस्ताओं को सुखार कर उन सब का जीवन पचा सकते हो यह अंती मौसर है इसे ठुकराया तो अंत निश्चित है मेरे असुरों के मन में संदेह उत्पन करना चाहते हो गदापी नहीं होगा क्या होगा यह व्यवास्तों में सत्ती कह रहा है कई हमसे भूल तो नहीं हो रही है हमारे सुरक्षा तो संकट में नहीं मेरे मन में अनेकों शंकाएं उठखड़ी हुई है हम अपने प्राण संकट में क्यों डालें हुआ है अजय मेरे प्रभू सुप्रमानियम कारते के सामय को पर पूर अविश्वास था कि वो अवश्य है अपने अधूत को यहां भेजेंगे कि आप स्वयम विखन हरता गनेश जी नेरे विखन हरने आएंगे यह नहीं जानता था आपको कोटे-कोटे धनियवाद प्रभू गजानन विखन हरता गनेश जी के यहां पस्तित होना ही इस बात की पुष्टी करता है कि हमारी मुक्ती अवश्य होगी हमारे कश्ट हरने हमें मुक्त कराकर आनन्दित करने आये हैं गनेश जी इस दानव से मुक्ती ही नहीं अपके दर्शिन बाकर वे आते आनन्दित हो गया गनेश जी जहां भक्ती है वहीं आनंद भी है आनंदित रहना तो तुम्हारा अधिकार है तो मैं भला तुम्हें आनंदित करने कैसे नहीं आता ये तो मेरा कर्तव्य था और एक भक्त द्वारा अपने प्रभू पर किये गए विश्वास का मान भी प्रभु को रखना ही था भ्राता कार्टिके के एक महान भक्त वीर बाहु का उनके दूद के रूप में यहां आगमन हो चुका है सूरा पद्मन असूर समराठ हो इतना भी नहीं जानते किसी भी दूद को आसन देना एक वीर और योग गिर समराठ का करतव भी होता है अशर है शत्रों से घिर कर भी हमें करतवय का पाठ पड़ा रहा है हमारे समराठ को भास कर रहा है महेंद्रपुरी में तुम्हें खड़े रहने का भी स्थान मिल गया यह सौभाग यह है तुमारा ओ समझा बाहर से विशाल और समरिप दिखाई देने वाली महेंद्रपुरी की वास्चियों का हिर्दय अक्ट्यंत छोटा है इसलिए तुम सब के पास एक अतीथी को देने के लिए एक आसन ठक नहीं स्वयम को महेंद्रपुरी का अतीथी समझने की भूल कर रहे हो हमारे यहां गुस्वेठियों को आसन नहीं दिया जा तुम आसन के नहीं दंड के अधिकारी हो यह क्या यह दानव तो पुनर जागरत हो गया प्रभु कनाई जी रक्षा कीजिए रक्षा कीजिए नन्य भक्त पुत्र जायंत प्रभु किना उन्य जा हो प्रभु कीजिए व्रुट पुत्री देव सेना की ये कैसी अवस्था हो गई है मुझे उसकी सहायता के लिए जाना चाहिए स्वामी मैं पुत्री देव सेना को इतने कश्ट में नहीं देख सकती उसकी आवस्था तो बिगड़ती है जा रही स्वामी आप ये परिक्षा रोग दीजे उस्वाम को आहत कर लेगी किन्तो अपनी स्थान से नहीं उठेगी मेरा विश्वास कीजिए ना मैं उसे आहत होने दूँगा और ना ही वो आहत होगी ये मातर एक परिक्षा है इसलिए उसे आपके विश्वास को प्रमानित करने दीजिए जैसा आपने एक काम रेश्वर में किया था कि परिक्षा तो किसी को भी स्वयम ही देनी होती है किन्तो उसके परिणाम का अनंद तो उसके सभी अपने उठाते हैं है प्रब्र, है स्वामी जब तक ये संकर टल नहीं जाता तब तक मुझे इसे जूचने का साहस दीजिए महान जक्ति अपनी शक्ति वा सामर्थि का प्रयोग विद्वन्स के लिए नहीं अपितु शांती के लिए करते हैं इसलिए वे युद्ध करना तभी उचित समझते हैं जब शांती के सारे मार्क बंद हो जाते हैं For more updates subscribe to our channel click the show links and enjoy watching the videos for more updates subscribe to our channel